यह कहानी एक गिलहरी और उसके बच्चे की है। एक बार की बात है, एक सुंदर गिलहरी अपने छोटे से बच्चे के साथ जंगल में रहती थी। गिलहरी बहुत समझदार और चतुर थी। उसने अपने बच्चे को हमेशा जंगल के खतरों के बारे में चेतावनी दी। वह उसे बताती कि जंगल में बाघ, सांप और अन्य खतरनाक जीव होते हैं, इसलिए उसे हमेशा सतर्क रहना चाहिए। एक दिन उसने अपने माँ से कहा, माँ, मैं थोड़ा खेल कर आता हूँ। माँ ने उसे समझाते हुए कहा, बेटा, ध्यान रखना, कहीं भी अकेले मत जाना। गिलहरी का बच्चा खेलने के लिए दूर चला गया। बच्चा खेलने में इतना खो गया कि वह माँ से दूर चला गया। तभी एक सांप ने उसे देखा और उसे घेर लिया। बच्चा डर गया और जोर जोर से चिल्लाने लगा। उसकी माँ ने उसे आवाज सुनकर तुरंत दौड़ लगाई और बच्चे के पास पहुंची। गिलहरी ने अपनी चतुराई से सांप को डराया। उसने सांप से कहा, तुम्हें पता नहीं है कि मैं कितनी तेज हूं। अगर तुमने मेरे बच्चे को कुछ किया तो मैं तुम्हें पकड़ लूंगी। सांप डरकर वहां से भाग गया। गिलहरी ने अपने बच्चे को सुरक्षित देखकर राहत की सांस ली। उसने अपने बच्चे को उठाया और समझाया, देखो बेटा, हमेशा सावधान रहना चाहिए। माँ का अनुभव तुम्हारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि माता-पिता का अनुभव और ज्ञान हमें कठिनाइयों से बचा सकता है और हमें हमेशा अपने माता-पिता की बातों पर ध्यान देना चाहिए। आशा है आपको यह कहानी पसंद आई होगी।